सो हेलो गाईज वेलकम बैक वंस अगेंट टू क्रेजी यार मेरा नमा मितेश भारत वाजान करंड की आयमा सेक्टिर अंडर ग्रेजुएट सुडेंट एड बिट्स पर आनी तो यह काफी जाधा लोग वीडियो के नीचे कमेंट कर रहे हैं तो अगर मैं मान की चलो तो थर्ड वीक ओफ मार्च या फर्स वीक ओफ अपरिल के अंदर अगर इस बीच आपका जेई मेंज का फर्स अटेम्ट कंड़क्ट हो जाता है ठीक है उसके बाद अगर मैं बता हूँ आपको जेई एडवांस 2022 की एक्सपेक्ट डेट क्या हो सकती है जेई एडवांस 2022 आपका कंड़क्ट कराया जाता है बिसिकली जो भी एडवांस का पेपर होता है जेई एडवांस का वो चकंड़क्ट कराया जाता है विधिन one month prior one month after your जेई मेंज अटेम्ट ठीक है आपका जेई मेंज खतम हो जाता है उसके लग लग-लग-लग महीने बर क के अदर आपका J Advanced का paper complete करा दिया जाता है तो अगर मैं मान के चलो कि आपकी J Mains का first attempt आपका April या third week of March के अदर है first week of April, मान लेते हैm third week of March के अंदर आपका J Mains 2022 का first attempt हो रहा है, तो second attempt आपका कब हो जाएगा April के अंदर? March, April मई के अंदर third attempt हो जाएगा, और जून के अंदर 4th attempt हो जाएगा उसके जस्त एक महीने बाद आप मान सकते हैं अगस्त के आसपास आपका J.E. Advance 2022 एक्सपेक्टेड है हो सकता है अगर जून में या अगस्त में जून में कब होगा जब आपके J.E. Means के दो attempt होंगे और अगस्त में कब होगा जब आपके J.E. Means के 4 attempt होंगे और Bitset का exam J.E. Advance के exam के आसपास ही होता है Bitset का exam shifts के अंदर conduct कराया जाता है 4-5 shift होती है 4-5 दिन तक रगाता है एक्साम चलता है पिछले बार 7-8 दिन तक चलता है ठीक है Max to max एक हफ़ते का gap रहता है उससे ज़्यादा का gap नहीं रहता तो अगर आपके J.E. Means के दो attempt होते है तो आपका Advance आजाएगा June के अंदर और चार attempt होते है तो Advance आजाएगा Last week of August के आसपास ठीक है वीडियो इंफॉर्मेटिव लगे हो तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना अपने फ्रेंड्स का इसको शेर कर देना Have a nice day बाई-बाई टेक के लिए